Hello everyone, welcome back to my channel. So guys, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ Azure कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क, यानी कि जिसे हम शॉर्टकट में CDN भी बोलते हैं या CDN प्रोफाइल। अब बेसिकली CDN क्यों बनाया गया है? CDN इसलिए बनाया गया है ताकि आप कोई भी ऑडियो, वीडियो, इमेजेस या फिर उसको जो भी फाइल्स हो उसको फास्टर और रिलायबल तरीके से कस्टमर, कस्टमर जो है उसको एक्सेस कर सके। यानी कि अगर हम जब कोई वेब पेज खोलते हैं और हमारे पास कोई जो कंटेंट आता है वो वेब यूआरएल एक्सेस करने पर, तो वो जो भी कंटेंट डिस्प्ले हो हमारे ब्राउज़र में वो हमें बहुत फास्टर तरीके से हो, बहुत रिलायबल तरीके से हो। ओके, तो इसको अगर मैं आ, सीधा सा अगर मैं एग्जांपल दूँ तो मैं आपको एक डायग्राम से समझाना चाहता हूँ। तो मैं आपको डायग्राम दिखाता हूँ CDN। ओके, तो ये मेरा एक डायग्राम है, आई थिंक ये ऑलरेडी खोला हुआ है मैंने। ओके, दो दो खुल गया, ठीक है। ये मेरा डायग्राम है। तो मान लो अभी के सिनेरियो में क्या है, ये एक तरह से वर्ल्ड मैप है। ओके, ये आप समझ, समझ लीजिए कि वर्ल्ड मैप है। ये इंडिया रीजन है, ये चाइना है, ये यूरोप का रीजन है और ये यूएसए का रीजन है। तो अभी के सिनेरियो में क्या है कि मान लो मेरा जो एप्लीकेशन सर्वर है वो मान लो मेरा यूएसए में पड़ा है। अब किसी इंडिया के यूज़र को अगर उसको एक्सेस करना होगा तो यहाँ ट्रैवल करना पड़ेगा उसको, राइट। यानी कि रिक्वेस्ट यहाँ से पहले यहाँ जाएगी, उसके बाद जाके फिर यहाँ से इसको यहाँ पर उसको जो भी कंटेंट डिस्प्ले होगा वो यहाँ पर डिस्प्ले होगा। उसी तरह चाइना का एक दूसरा यूज़र है वो यहाँ से एक्सेस करेगा यहाँ के एप्लीकेशन सर्वर को, और यहाँ से जो है उसको फिर रिक्वेस्ट वापस जाएगी उस यूज़र के और उसको वेब पेज में वो डिस्प्ले होगा, चाहे वो ऑडियो फाइल हो, वीडियो हो या फिर इमेज फाइल हो या कोई टेक्स्ट फाइल हो, कोई भी फाइल हो। ओके, उसी तरह यूरोप का यूज़र इस तरह से करेगा। तो ऐसे सिनेरियो में क्या होता है कि बहुत डिले होता है, यानी कि कुछ मिली सेकेंड या कुछ सेकंड का डिले होता है कि जो आप कंटेंट डिस्प्ले जो है बहुत स्लो होता है थोड़ा। ओके, अब CDN प्रोफाइल कॉन्फ़िगर करने पे आपका जो सिनेरियो कैसे होता है वो मैं आपको दूसरे डायग्राम से बताता हूँ। तो CDN, CDN प्रोफाइल में क्या होता है कि ये मान लो ये आपका चाइना है, ये इंडिया है, ये आपका यूएसए है और ये यूरोप है। अब ओरिजिन जो आपका एप्लीकेशन सर्वर है वो मान लो यूएसए में है। तो जब आप CDN प्रोफाइल कॉन्फ़िगर करते हो तो क्या होता है, एक रीजन में आप उस पर्टिकुलर रीजन में एक एज सर्वर बना सकते हो, ओके, या फिर एक एंड पॉइंट बना सकते हो। तो एक तरह से CDN क्या होता है कि आपका एक कैशे सर्वर की तरह काम करता है। यानी कि अब क्या करेगा, जो इंडिया का यूज़र रहेगा वो पहले जो है एप्लीकेशन का जो ओरिजिनल एप्लीकेशन सर्वर का यूआरएल है, ओके, वो यूआरएल को एक्सेस जब करेगा ब्राउज़र से तो वो क्या करेगा, यहाँ के पहले कैशे सर्वर पे जाएगा, जो वहाँ पर CDN, जो हमने CDN कॉन्फ़िगर करेंगे वहाँ के एज सर्वर पे जाएगा, वहाँ पर चेक करेगा कि भाई ये इमेज या वीडियो या ऑडियो या टेक्स्ट फाइल या कोई भी फाइल है यहाँ पर, अगर है तो यहीं से उसको रिटर्न कर देगा। अगर यहाँ पर कैशे सर्वर में कुछ नहीं मिलता है उसको तो यहाँ से रिक्वेस्ट जाएगी उसके ओरिजिन सर्वर पे और यहाँ से फिर कैशे होगा इस एंड पॉइंट सर्वर पे और यहाँ से फिर इस यूज़र को जाएगा। तो इससे बेनिफिट क्या है कि नेक्स्ट टाइम अगर इंडिया में कोई और मल्टीपल कस्टमर से यूज़र्स एक्सेस करेंगे सेम यूआरएल को और सेम कंटेंट को, तो वो क्या करेगा, बाय डिफ़ॉल्ट इस एज सर्वर से उठा के उसको रिप्लाई दे देगा। लेकिन अगर जब यहाँ पर नहीं रहेगा, यानी कि जब एंड पॉइंट आप कॉन्फ़िगर करते हो तो यहाँ पर आपका टीटीएल टाइम भी डिफाइन होता है, टाइम टू लिव, कि, कि कब तक वो एक्सपायर होगा। अब मान लो वो टाइम टू लिव जो उस इमेज या जो भी ये जो यूज़र है, जो भी इमेज या वीडियो ऑडियो एक्सेस कर रहा है, मान लो उसका टीटीएल एक्सपायर नहीं हुआ है, तो इस एज सर्वर से उस यूज़र को इमीडिएटली बहुत फास्टर तरीके से उसको डिस्प्ले होगा। अगर उसका टीटीएल एक्सपायर हो जाएगा तो वापस से वो जाएगा ओरिजिन एप्लीकेशन सर्वर पे और वहाँ से जो है फिर यहाँ पर कैशे होगा, फिर यहाँ से देगा, ताकि बाकी के जो यूज़र्स हैं उनको बहुत ईजीली और फास्टर वे में एक्सेस हो जाए। तो इसी तरीके से ये क्या करेगा, हर एक रीजन में आप जो है अपने अपने एंड पॉइंट सर्वर्स या एज सर्वर्स एक तरह से बना सकते हो बाय कॉन्फरिंग CDN प्रोफाइल। तो अगर मैं इसका एक और एग्जांपल दूं तो जैसे आप गूगल क्रोम खोलते हो, ब्राउज़र खोलते हो, उसमें आप फर्स्ट टाइम कोई एप्लीकेशन या कोई भी यूआरएल एक्सेस करते हो तो थोड़ा टाइम लेता हो, राइट, कुछ मिली सेकेंड टाइम लेता है। लेकिन आप बार बार वो करोगे, अब एक बार तो आपने एक्सेस कर लिया, लेकिन नेक्स्ट टाइम जब एक्सेस करोगे तो इमीडिएटली आपका पेज खुल जाएगा। क्यों? क्योंकि आपका वो ब्राउज़र के कैशे में सेव हो गया है। उसी तरह एक दूसरा एग्जाम्पल दूँ तो यूट्यूब का। अब यूट्यूब आज से पाँच दस साल पहले अगर आप जाओगे तो पहले क्या होता था, आपका बफर होता था, राइट, वो वीडियो आप बफर होता था, उसके बाद जाके वो आता था। लेकिन अब टेक्नोलॉजी इतनी फास्ट हो गई है, सब क्लाउड में मूव हो रहा है, तो अब यूट्यूब ने भी क्या कर रहा है कि अलग अलग रीजन में अपने एंड पॉइंट सर्वर्स बना रखे, एज सर्वर्स बना रखे हैं, राइट। तो एज सर्वर्स मतलब अब मैं इंडिया रीजन में हूँ तो मेरा जो नियरेस्ट रहेगा, नियरेस्ट मेरा एंड पॉइंट जो रहेगा, मान लो मैं अगर मुंबई में बैठा हूँ तो हो सकता है मेरा एक एंड पॉइंट सर्वर जो है यूट्यूब वालों ने पुणे में लगा रखा हो या फिर साउथ में बेंगलोर में कहीं पर लगा रखा हो। तो मेरी रिक्वेस्ट जो है साउथ में की जो साउथ मतलब नियरेस्ट जो मेरा एज सर्वर रहेगा या मेरा एंड पॉइंट सर्वर रहेगा, वहाँ पर जाके मेरा जो भी मैं वीडियो सर्व करूँगा या वीडियो देखूँगा वो वीडियो वहाँ से मेरे को आएगा। ओके, रैदर देन कि मेरा ओरिजिन जो यूट्यूब का जो सर्वर रहेगा वहाँ जाने की बजाय वो जो नियरेस्ट जो मेरा एंड पॉइंट सर्वर रहेगा वहाँ से मेरे को कैशे से उठा के देगा। ओके, तो दोस्तों ये था CDN end point, I mean content delivery network का CDN प्रोफाइल बोलते हैं जिसे। ओके, अब इसके बेनिफिट क्या है? इसके बेनिफिट ये है कि एक तो लो लेटेंसी मिलता है आपको और फास्टर डिलीवरी मिलता है of content to the users, यानी कि यूजर जो भी उस यूआरएल से एक्सेस करेगा और जो कंटेंट वो ब्राउज कर रहा है, चाहे वीडियो हो, ऑडियो हो, फाइल हो या इमेज हो, कुछ भी, उसको बहुत फास्टर तरीके से मिलेगा। Helps to reduce load on server और एप्लीकेशन, यानी कि अब ये जो है जो एक्चुअल ओरिजिन सर्वर है हमारा, ये एप्लीकेशन सर्वर है, उसका लोड रिड्यूस करता है, क्योंकि आप, क्योंकि जब आप CDN कॉन्फ़िगर करते हो तो आपका जो है वो कैशे सर्वर से ही उठाएगा रेदर देन कि आपका ओरिजिन जो सर्वर है वहाँ से। ओके, अब यूज़ केस क्या है CDN का, कौन से केस में आप कॉन्फ़िगर कर सकते हो, जहाँ पर आपको स्टैटिक रिसोर्सेज क्लाइंट एप्लीकेशन को डिलीवर करना हो, जहाँ पर आपको वीडियोज़ स्ट्रीम कराने हो बहुत फास्टर वे में, जैसे कि मैंने आपको यूट्यूब का एग्जाम्पल दिया है, और कुछ आईओटी सॉल्यूशंस भी सपोर्ट करता है, जैसे कि डिस्ट्रीब्यूटिंग फर्मवेयर अपडेट। अब आईओटी जो डिवाइसेज है उनमें अगर फर्मवेयर अपडेट करना है तो वैसे सिनेरियो में आप CDN प्रोफाइल कॉन्फ़िगर कर सकते हो।
How it works ये मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। ये मेरा ओरिजिन सर्वर है, ये एप्लीकेशन सर्वर है, ये कोई भी सर्वर है जहाँ पर मेरे इमेजेस या फाइल्स या वीडियोस या ऑडियोज स्टोर हैं। ये एक यूज़र है एलिस, ये जाएगा पहले पॉइंट ऑफ प्रेजेंस के पास यानी कि एंड पॉइंट सर्वर के पास। यहाँ पर अगर नहीं मिलेगा तो ये ओरिजिन सर्वर के पास जाएगा, ओरिजिन सर्वर से एज सर्वर पे आएगा और यहाँ पर कैशे होके फिर यहाँ से जाएगा। अब कोई दूसरे यूजर्स रहेंगे तो दूसरे यूजर्स क्या करेंगे, डायरेक्टली एज सर्वर से ही कैशे से उठा के इसको फास्टर वे में इसको डिलीवर करेंगे, कंटेंट डिस्प्ले कराएंगे। ओके, अब तो ये था CDN प्रोफाइल के बारे में। तो चलिए हम CDN प्रोफाइल आपने Azure storage account में देखा होगा तो मैं आपको दिखा देता हूँ। मैंने एक स्टोरेज अकाउंट कॉन्फ़िगर किया, क्रिएट किया है। इसके गो टू रिसोर्स में जाता हूँ। <coughs> यहाँ पर मुझे ब्लॉब सर्विस के अंदर आता है Azure CDN। ओके, तो यहाँ पर आप ब्लॉब्स, क्योंकि हम लोग इमेजेस फाइल्स जो भी है वो ब्लॉब्स में ही स्टोर करते हैं, राइट। तो यहाँ पर इसीलिए इन लोगों ने ब्लॉब सर्विस में यूज़ करने के लिए बोला कि आप ब्लॉब सर्विस में CDN प्रोफाइल आप कॉन्फ़िगर कर सकते हो। तो चलिए इसको कॉन्फ़िगर करते हैं। तो आप यहाँ से भी कर सकते हो, अदरवाइज़ आप क्या करो, मैं एक काम करता हूँ, डुप्लीकेट ओपन करता हूँ Azure का और पोर्टल का डुप्लीकेट टैब ओपन करता हूँ और यहाँ से जो है मैं सर्च मारता हूँ ऊपर CDN। तो CDN प्रोफाइल से आ गया मेरा। CDN प्रोफाइल में जाके मैं यहाँ पर ऐड पे क्लिक करता हूँ। ओके, तो ऐड पे क्लिक करने के बाद मैं यहाँ पर डालता हूँ CDN storage, storage एक नाम दे देता हूँ। ओके, रिसोर्स ग्रुप, जिस रिसोर्स मैं रिसोर्स ग्रुप चूज़ करता हूँ जहाँ पर मैंने स्टोरेज अकाउंट बनाया है, और प्राइसिंग, प्राइसिंग टीयर मैं स्टैंडर्ड माइक्रोसॉफ्ट रहने देता हूँ। इसमें आपको तीन चार और ऑप्शंस देता है, डिपेंड करता है कि परफॉर्मेंस आपको क्या चाहिए, किस हिसाब से चाहिए, तो उस हिसाब से प्राइसिंग भी है इसका, और परफॉर्मेंस के हिसाब से भी यहाँ पर आपको अलग-अलग टीयर दिया हुआ है। ओके, यहाँ पर एक ऑप्शन आता है create a new CDN end point. जैसे कि मैंने बोला एंड पॉइंट क्रिएट करता है, या तो आप यहाँ से भी क्रिएट कर सकते हो, या तो हम ये प्रोफाइल क्रिएट करने के बाद भी क्रिएट कर सकते हैं। तो चलिए मैं इसको क्रिएट पे क्लिक करता हूँ। तो ये अभी वैलिडेट करेगा और इसको क्रिएट करता है। ओके, तो इसने एरर फेंका है कुछ, तो ये क्या बोलता है, in order to create this CDN profile please ensure that Microsoft dot C D N is listed as a registered resource provider in your Azure subscription. मतलब दोस्तों कैसा था कि कुछ महीने पहले तक, जैसे कि मैंने बार-बार बोलता हूँ कि माइक्रोसॉफ्ट जो है Azure को बार-बार फ्रिक्वेंटली अपडेट करता रहता है। ओके, तो इस बार इन लोगों ने क्या किया, पहले जब होता था तो पहले डायरेक्टली क्रिएट हो जाता था, आपको कोई प्रोवाइडर रजिस्टर करने की ज़रूरत नहीं पड़ती थी। लेकिन अब ये एरर दे रहा है कि आपको माइक्रोसॉफ्ट डॉट CDN का, अ, जो है वो रजिस्टर करना पड़ेगा रिसोर्स प्रोवाइडर Azure सब्सक्रिप्शन में। आपकी जो Azure सब्सक्रिप्शन है पे एज you go, उसमें आपको रजिस्टर करना पड़ेगा। तो चलिए इसके लिए मैं क्या करता हूँ, पावर शेल ओपन करता हूँ यहाँ से, और यहाँ से मैंने पावर शेल ओपन कर लिया और मैं इसको कनेक्ट करता हूँ पहले तो अपने पोर्टल को A Z account connect hyphen A Z account से, और मेरे को एक प्रॉम्प्ट आएगा जहाँ मुझे अपना अकाउंट आईडी पासवर्ड डालना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर अपना अकाउंट आईडी और पासवर्ड डालता हूँ। ओके, तो ये मेरा अकाउंट आईडी हो गया है, ये मेरा पासवर्ड हो गया, ये मैं कनेक्ट करता हूँ और इसको कनेक्ट होने के लिए थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो दोस्तों मेरा जो है पावरशेल से मैंने Azure पोर्टल कनेक्ट कर चुका हूँ और यहाँ पर एक कमांड है इसको चेक करने के लिए get hyphen A Z resource provider, provider name, name space Microsoft dot C D N. तो पहले हम चेक करेंगे कि रजिस्टर है कि नहीं है। तो मैं एक कमांड पेस्ट करता हूँ और एंटर मारता हूँ और यहाँ पर मुझे वो स्टेटस दिखाएगा कि रजिस्टर्ड है कि नहीं है रजिस्टर्ड। तो ये देखिए माइक्रोसॉफ्ट डॉट CDN से इतने सारे प्रोवाइडर्स आ गए हैं और रजिस्ट्रेशन टाइप जो है सबका नॉट रजिस्टर्ड ही आ रहा है। ओके, तो चलिए इसको रजिस्टर करते हैं। रजिस्टर करने के लिए दूसरी कमांड है register hyphen A Z resource provider hyphen provider name space Microsoft dot C D N. तो मैं इसको कॉपी करता हूँ और इसको मैं यहाँ पर पेस्ट करता हूँ और एंटर मारता हूँ। तो ये जो है मेरे जो माइक्रोसॉफ्ट डॉट CDN का जो रिसोर्स प्रोवाइडर है उसको मेरे सब्सक्रिप्शन में रजिस्टर कर देगा। तो ये देखिए ये रजिस्टरिंग हो रहा है। ओके, तो ये मेरा रजिस्टर हो चुका है। तो एक बार इसको get hyphen A Z resource provider से मार के देखते हैं कि रजिस्टर हुआ है कि नहीं हुआ है। तो इसको अपन चेक करते हैं। ओके, ये देखो रजिस्टर्ड दिखा रहा है, सब जगह मेरा जो है रजिस्टर्ड हो चुका है। तो चलिए पोर्टल पे चलते हैं, वापस से बैक करता हूँ मैं, ओके करता हूँ, ऐड CDN प्रोफाइल पे करता हूँ और ऐड पे करता हूँ मैं C D N, C D N store, C D N profile one करके दे देता हूँ नाम। रिसोर्स ग्रुप चूज़ करता हूँ अपना, प्राइसिंग टियर मैं स्टैंडर्ड ही रहने देता हूँ और क्रिएट पे क्लिक करता हूँ। तो अब ये जो है मुझे क्रिएट करने के लिए देगा क्योंकि मैं प्रोवाइडर रजिस्टर कर चुका हूँ माइक्रोसॉफ्ट डॉट CDN का। ओके, तो चलिए इसका वेट करते हैं जब तक ये क्रिएट होता है। ओके दोस्तों, मेरा जो CDN प्रोफाइल है वो क्रिएट हो चुका है। यहाँ पर इसने अराउंड दो मिनट के आसपास टाइम लिया। इसको रिफ़्रेश करता हूँ मैं और ये मेरा बन चुका है। इसको ओपन करता हूँ और इसको ओपन करने के बाद फिर मैं यहाँ पर देखिए ओवरव्यू में यहाँ पर मेरा एंड पॉइंट यहाँ पर नहीं है, राइट। तो या तो मैं क्रिएशन के टाइम पर भी क्रिएट कर सकता हूँ, लेकिन जैसा कि मैंने बोला कि मैं क्रिएट करने के बाद भी अपन क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा एंड पॉइंट पे और एंड पॉइंट पे यहाँ पर मैं डालता हूँ लेट से C D N storage one two three कुछ भी नाम दे देता हूँ क्योंकि स्टोरेज के लिए मैं CDN प्रोफाइल बना रहा हूँ। और ये चेक कर रहा है कि नाम अवेलेबल है कि नहीं है, अवेलेबल है। ओरिजिन टाइप का है तो स्टोरेज है। अब CDN प्रोफाइल आप ये जो सर्विसेज यहाँ पर दिखा रहा है ओरिजिन टाइप में storage, storage static website, cloud service, web app या कस्टम ओरिजिन, आप इन इन एप्लीकेशन के साथ या इन इन Azure रिसोर्सेज के साथ आप CDN प्रोफाइल कॉन्फ़िगर कर सकते हो। ओके, तो हम क्योंकि स्टोरेज में कर रहे हैं तो चलिए स्टोरेज सेलेक्ट करता हूँ मैं। ओरिजिन होस्ट नेम मेरा ये आ गया, ओके, और ओरिजिन पाथ मेरा ये है। तो दोस्तों ये करने से पहले मैं एक काम करता हूँ स्टोरेज में, क्योंकि ब्लॉब सर्विस है तो ब्लॉब सर्विस में मैं क्या करता हूँ, पहले एक कंटेनर बना देता हूँ। यहाँ पर कंटेनर और CDN कंटेनर करके बना देता हूँ। इसको मैं कंटेनर एनोनिमस एक्सेस, एक्सेस कर देता हूँ क्योंकि अप-, अपने को पब्लिकली एक्सेस करना है। क्रिएट पे क्लिक करता हूँ और इसके अंदर मैं एक इमेज फाइल अपलोड कर देता हूँ। तो मैं यहाँ पर जाता हूँ और डाउनलोड्स में image dot J P G select करता हूँ, अपलोड करता हूँ। ये मेरा ब्लॉब फाइल मैंने एक इमेज फाइल अपलोड कर दिया। ओके, अब मैं जाता हूँ एंड पॉइंट में, तो यहाँ पर मेरा ऑटोमेटिकली स्टोरेज का अकाउंट आ गया, ओरिजिन होस्ट हेडर मेरा ऑटोमेटिकली आ गया है। बाय डिफ़ॉल्ट मैं ये सब ऐसे ही रहने दूंगा। यहाँ पर पाथ जो है मुझे दोस्तों ये देना पड़ेगा। पाथ में मुझे क्या देना है कि ओरिजिन पाथ मेरा क्या है, फॉरवर्ड स्लैश पेस्ट करूँगा, फॉरवर्ड स्लैश, और यहाँ पर मैं अपना कंटेनर का नाम दूंगा जो मेरा ब्लॉब कंटेनर है, फॉरवर्ड ये और फॉरवर्ड स्लैश। उसके बाद मैं यहाँ पर, अ, ओके फाइन, तो ये मेरा इतना हो गया, ठीक है। तो ये मैंने कंटेनर का नाम दे दिया है और I think image देने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और ये होने के बाद मैं करता हूँ ऐड। तो यहाँ पर मैं स्टोरेज के लिए एक एंड पॉइंट क्रिएट कर रहा हूँ, तो इसको ऐड होने देते हैं। सो दोस्तों मेरा जो है यहाँ पर एंड पॉइंट कॉन्फ़िगर हो चुका है। ये देखिए सक्सेसफुली क्रिएटेड एंड पॉइंट, और यहाँ पर आप देख सकते हैं रनिंग हो रहा है। अब मैं क्या करता हूँ, इस एंड पॉइंट को ओपन करता हूँ और जब आप एंड पॉइंट को ओपन करेंगे तो यहाँ पर कुछ सेटिंग्स में ऑप्शंस आते हैं, जैसे कि ओरिजिन है, अगर आपको चेंज करना है, मॉडिफाई करना है तो यहाँ से ओरिजिन से आप कॉन्फ़िगर ओरिजिन पे कर सकते हो। कस्टम डोमेन आप, अ, कस्टम डोमेन आप इस पे सेट कर सकते हो, मैं ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूँ। कंप्रेशन का मतलब ये है कि कंप्रेशन मतलब कि जो भी वीडियो फाइल है या जेपीजी फाइल है या फिर एम पी थ्री फाइल है, अगर आप, आप चाहते हो कि वो कंप्रेस हो में होके आए, यानी कि जो एक्चुअल साइज़ है वो होके ना आए, उसका कंप्रेशन कंप्रेस्ड करके आए, तो वो भी आप यहाँ से इसको कर सकते हो। बट वैसे तो बाय डिफ़ॉल्ट ये ऑन ही रहता है। इसके अलावा आपको कुछ एक्सेप्शंस भी है कि आपको ये ये फॉर्मेट की कंप्रेस करना है कि नहीं है, बट माइक्रोसॉफ्ट रिकमेंड करता है कि आप इनके साथ छेड़छाड़ मत करो और एज इट इज़ जो डिफ़ॉल्ट है उसी को रहने दो। ओके, इसमें सिर्फ कुछ विन जिप जो फाइल है वो कंप्रेस नहीं करता है, बाकी सब ऑलमोस्ट फॉर्मेट्स कंप्रेस कर सक करता है ये। ओके, यहाँ पर आपके कैशिंग रूल्स हैं, तो आप यहाँ पर कैशिंग रूल्स डिफाइन कर सकते हो। जियो फिल्टरिंग का ऑप्शन आता है यहाँ पर। जियो फिल्टरिंग का मतलब ये है कि आप कौन-कौन से रीजन में अलाउड करना चाहते हो। तो जैसे मैं अलाउ पे क्लिक करूँगा और मैं चाहता हूँ कि ये ये कंट्रीज़ में ही अलाउ हो, एक्सेसिबल हो मेरा एंड पॉइंट। उसी तरह आप यहाँ से ब्लॉक भी कर सकते हो कि कौन-कौन सी कंट्रीज से आपका जो है एज सर्वर के थ्रू रिक्वेस्ट नहीं जानी चाहिए या कंटेंट डिस्प्ले नहीं होना चाहिए। ओके, उसी तरह आप यहाँ पर रूल इंजन भी डिफाइन कर सकते हो।
रूल इंजन में आप जो है <clears throat> रूल्स बना सकते हो कि एक्शंस क्या ऐड करना है, कैशे एक्सपायरी करना है, या कैशे की क्वेरी स्ट्रिंग करना है, यूआरएल रिडायरेक्ट करना है, ये ये सब आप कर सकते हो। ओके, तो अब चलते हैं ओवरव्यू पे। ओके, तो ओवरव्यू पे जो है हमारा यहाँ पर एंड होस्ट नेम आ रहा है, एंड पॉइंट जो कि हमारा CDN का है, और ओरिजिन होस्ट नेम आ रहा है। तो अब मैं इस ओरिजिन होस्ट नेम को कॉपी करता हूँ, यहाँ पर पेस्ट करता हूँ और इसके आगे मैं अपना कंटेनर डालता हूँ जो स्टोरेज का कंटेनर हमने बनाया था। ओके, और इसके आगे मेरी जो इमेज फाइल है तो image dot J P G, image dot J P G मैं एक्सेस करता हूँ। तो ये देखिए मेरे को ये वेब पेज आई मीन ये जो कंटेंट है, इमेज है, ये मुझे डिस्प्ले करने लग गया। तो यानी कि कहने का मतलब सिंपल सा है कि फर्स्ट टाइम जब मेरा जाएगा तो मेरा ओरिजिन स्टोरेज अकाउंट पे जाएगा। नेक्स्ट टाइम से ये क्या होगा, CDN प्रोफाइल के अंदर क्योंकि हमने CDN प्रोफाइल बनाया तो एक कैशे सर्वर एक तरह से बन गया, एज सर्वर बन गया है, इसमें सेव होगा। अब कोई भी बंदा, कोई दूसरा और यूज़र ये पाथ, ये जो पाथ है एक्सेस करेगा तो उसको इमीडिएटली फास्टर वे में एक्सेस हो जाएगा, क्योंकि वो एज सर्वर से उठाएगा, एंड पॉइंट सर्वर से उठाएगा, ना कि ओरिजिन सर्वर से। तो CDN प्रोफाइल का मतलब यही है कि डायरेक्टली रिक्वेस्ट जो है फर्स्ट टाइम अगर कैशे सर्वर में नहीं रहेगा तो first time origin application server रहेगा या कहीं कोई भी सर्वर रहेगा वहाँ से जाएगा, और उसके बाद बाकी के जो भी रिक्वेस्ट आएंगे अगर यूज़र्स जो है सेम यूआरएल एक्सेस करेंगे तो जो है वो एज सर्वर से ही उसको रिक्वेस्ट दे देगा, कंटेंट जो है डिस्प्ले करा देगा। तो ये होता है CDN प्रोफाइल का कंसेप्ट। आप इसको यूट्यूब के कंसेप्ट से भी चूज़ कर सकते हैं कि यूट्यूब ने क्या है कि हर एक रीजन में, हर एक लोकेशन में अपने अपने एज सर्वर्स वहाँ पर बना रखे हैं, ताकि उनको जो उनके नियरेस्ट लोकेशन है, नियरेस्ट रीजन है, नियरेस्ट एंड पॉइंट है या एज सर्वर, वहाँ से उनको वीडियोज़, उनको वो वीडियोज़ डिस्प्ले हो सके और इमीडिएटली आप उनको देख सकते हो विदाउट एनी बफर। ओके, तो दोस्तों ये था CDN प्रोफाइल के बारे में। और जैसे कि मैंने बताया CDN प्रोफाइल आप जो है स्टोरेज अकाउंट में, वेब ऐप में और कुछ क्लाउड सर्विसेज में ही कॉन्फ़िगर कर सकते हो, हर जगह आप ये कॉन्फ़िगर नहीं कर सकते हो। सो गाइज़ अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तो आज के वीडियो में इतना ही और मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। So thanks for watching this video.